अगर आप अपने लिए एक बेहतरीन tablet सर्च कर रहे हैं तो आपको realme pad को जरूर देखना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हर्ष हाजिर हूं आप सभी के सामने एक बार फिर से new time and new technology के साथ। गाइस, आज मैं आया हूं Realme के स्मार्ट स्टोर पर, जो कि कालकाजी दिल्ली में पड़ता है। आपको इस स्टोर पर Realme के सभी प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे। गाइस, ये है आपके सामने realme pad का रिटेल बॉक्स। फ्रंट में realme pad छपा हुआ है और साइड में realme pad लिखा हुआ है। इस साइड में Realme की ब्रांडिंग है और इसके बॉक्स के पीछे इसकी की हाइलाइट्स लिखी हुई हैं। इसके फीचर्स के बारे में इस वीडियो में आगे जानते हैं। इस tablet में कंपनी ने 10.4 इंच की बड़ी डिस्प्ले लगा कर दी है। आपके डिस्प्ले पर जो अभी फ्लिकरिंग हो रही है उसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहूँगा। एक्चुअली जिस स्टूडियो में आया हुआ हूँ वहाँ पर ये जो मेरा कैमरा है वो इस लाइट को एडजस्ट नहीं कर पा रहा है। अब पता नहीं मैं और कोई लेकर नहीं आया हूँ, तो आप इससे ही काम चला लीजिए। आइए इस tablet का फिजिकल ओवरव्यू कर लेते हैं। बॉटम में कंपनी ने डुअल स्पीकर का उपयोग किया है और आपको इसके लेफ्ट साइड में एक ऑडियो जैक मिल जाता है जहां पर आप ईयरफोन लगा सकते हैं। इसके राइट साइड में आपको सिम ट्रे मिल जाएगी जहां पर आप दो सिम को लगा सकते हो और इसी के साथ साथ ऊपर की तरफ इस सिम जो ट्रे है उसके ऊपर की तरफ आपको यहाँ पर वॉल्यूम रॉकर्स मिल जाएंगे और इस साइड में ऊपर की साइड भी आपको दो स्पीकर्स मिल जाएंगे जो कि डॉल्बी एटम को सपोर्ट करते हैं। और इस tablet के ऊपर की तरफ ही आपको एक पावर बटन भी मिल जाता है। इस tablet में कंपनी ने 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया है और 8 मेगापिक्सल का ही रियर कैमरा दिया है। जो फ्रंट कैमरे की पोजीशन है वो हॉरिजॉन्टल में दी हुई है, कुछ इस तरीके का आप लोग देख सकते हैं राइट साइड में, और बैक साइड में भी 8 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। और नीचे की तरफ आपको यहाँ पर Realme की ब्रांडिंग मिल जाती है, एक लाइन मिल जाती है जो कि दिखने में काफ़ी ज़्यादा इसका लुक जो है इनहेंस करती है। इस tablet को कंपनी ने तीन वेरिएंट्स में लॉन्च किया है। पहला, अगर आप वाईफाई ओनली लोगे तो आपको तीन जी बी रैम के साथ बत्तीस जी बी इंटरनल मेमोरी मिलेगी और अगर आप वाईफाई और सेल्यूलर यानी कि 4G भी लोगे तो आपको तीन जी बी रैम के साथ बत्तीस जी बी इंटरनल मेमोरी मिल जाएगी और चार जी बी रैम के साथ चौंसठ जी बी इंटरनल मेमोरी मिल जाएगी। तीनों की कीमत अलग-अलग है। कंपनी ने इसकी शुरुआती कीमत तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये रखी हुई है और जो इसका टॉप वेरिएंट है उसकी कीमत सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये तक है। मैंने इस tablet को स्टूडियो के अंदर काफ़ी देर तक चलाया, उसके बाद मैं आपको अपना ओपिनियन दे रहा हूँ। अगर आप इस रेंज के अंदर कोई भी tablet लेना चाह रहे हैं तो मैं आपको realme pad 100% recommend करता हूँ। इसका टच रिस्पॉन्स काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, इसके स्पीकर्स भी अच्छे हैं। अगर ऑपरेटिंग सिस्टम की बात की जाए तो एंड्रॉयड 11 दिया हुआ है आउट ऑफ द बॉक्स और आपको इसमें Realme UI 2.0 मिल जाएगा। कंपनी ने अपने यूआई को काफ़ी अच्छी तरीके से कस्टमाइज़ किया है, जिससे tablet में इसके यूआई को यूज़ करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो रही है। ये realme pad tablet आपको फ्लिपकार्ट पर इजीली मिल जाएगी। इस tablet में कंपनी ने मीडियाटेक कंपनी का हीलियो जी एट्टी प्रोसेसर का उपयोग किया है, जिसकी वजह से इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी हो जाती है और सात हज़ार एक सौ एम एच की बड़ी बैटरी लगाकर दी है, जो कि आपका लंबे समय तक साथ निभाएगी।
तो दोस्तों बस फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड के साथ इसको शेयर कर दीजिए। अगर आपका कोई भी सवाल या फिर कोई भी सुझाव हो कमेंट करना ना भूलिएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो technical S H T YouTube channel को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस और इंपॉर्टेंट वीडियोस, जी हाँ भाई इंपॉर्टेंट वीडियोस समय समय पर लाता रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।